हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सभी? चलिए इस वीडियो में हम समझेंगे कक्षा सात की वर्कशीट नंबर 20 जो कि 1 अक्टूबर 2020 की वर्कशीट है और आज का विषय है बच्चों गणित। और आज इस वर्कशीट में हम समझेंगे ठोस आकारों का चित्रण। तो चलिए शुरू करते हैं। देखिए सबसे पहले तो यहाँ पे कुछ आकृतियाँ बनाई हुई हैं, आप भी कागज़ को कट करके इस तरीके की आकृतियों को बना सकते हैं। ठीक है बच्चों, अब इसके बाद देखिए यहाँ पे कुछ चित्र बना रखे हैं और यहाँ पे भी कुछ चित्र बना रखे हैं। इस चित्र का नाम है तिर्यक चित्र और इस चित्र का नाम है समदूरिक चित्र। तो चलिए हम ये समझेंगे कि इन दोनों में अंतर क्या होता है। किसी सादे कागज़ या वर्गाकार खाने वाले कागज़ पर एक घन का चित्र बनाने पर वह थ्री डी ठोस दिखता तो है, परंतु उसकी मापों को सत्यापित नहीं किया जा सकता है। इस प्रकार के चित्र को तिर्यक चित्र कहते हैं। देखो जैसे यहाँ पे दिखा रखा है, इसको हम एक प्लेन कागज़ पे या फिर जो हमारी Maths की जो कॉपी होती है उस तरीके के कागज़ पे हम ड्रॉ तो कर लेते हैं, पर हम ये सत्यापित नहीं कर पाते हैं कि इसकी लंबाई कितनी है, चौड़ाई कितनी है, कौन छोटी है कौन बड़ी है। ठीक है, तो यहाँ पे सत्यापन नहीं हो पाता है, इसलिए हम इसको कहते हैं तिर्यक चित्र। लेकिन जो दूसरा है, समदूरिक शीट का उपयोग करके ठोस का चित्र खींचना संभव है, जहां उसकी मापों को सत्यापित किया जा सकता है, और इस प्रकार के चित्र को हम कहते हैं समदूरिक चित्र। देखो जैसे ये है, ये समदूरिक चित्र है। इसमें होता क्या है कि यहाँ पे समदूरिक शीट में शीट बिंदुकित रेखाओं से बने छोटे-छोटे समबाहु त्रिभुजों से विभा में विभाजित होती हैं। आप इसको ध्यान से देखिए तो आपको नजर आएगा कि ये बीच-बीच में देखो त्रिभुज बना हुआ है। जैसे देखो ये त्रिभुज है एक, इसके अलावा ये दूसरा त्रिभुज है, ये तीसरा त्रिभुज है। तो इस तरीके से इस पूरी पेजेस में त्रिभुज बने होते हैं जो कि समबाहु होते हैं। समबाहु त्रिभुज का मतलब है जिनकी जो भुजाएं हैं वो एक बराबर होती हैं। और समदूरिक चित्र की खासियत ये होती है कि आप यहाँ पे सत्यापित कर सकते हैं इनकी लंबाई, चौड़ाई आदि के बारे में, क्योंकि इनकी जो दूरी होती है ये फिक्स होती है। ये सम बाहु त्रिभुज हैं, इसका मतलब है कि यहाँ पे दूरी फिक्स है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, सत्यापित कर सकते हैं इनकी लंबाई, चौड़ाई चौड़ाई आदि के बारे में। ठीक है बच्चों, तो ये हमने अंतर पढ़ा तिर्यक चित्र और समदूरिक चित्र में। उसके बाद हमें कह रखा है कि यहाँ पे देखो आपको कुछ वस्तुएं दे रखी हैं, एक दो तीन। आपको क्या करना है कि अगर आप इसको क्षैतिज रूप से काटते हैं, मान लो बीच से काटते हैं, तब ये कैसा दिखेगा? कुछ ऐसा दिखेगा। लेकिन आप इसको ऊर्ध्वाधर काटते हैं, इसका मतलब कि ऊपर से लेकर नीचे इस तरीके से काटेंगे, तब ये कैसा दिखेगा? ऐसा दिखेगा। अब हमें क्या करना है, बाकी जो दो चित्र दे रखे हैं उसको अगर हम बीच से काटते हैं तब वो कैसा बनेगा? देखो पहला वाला तो ऐसा बन जाएगा, ऊपर वाली आकृति ऐसी बनेगी और नीचे वाली आकृति इसी के जस्ट नीचे आप बना देंगे, ऐसी बनेगी, ठीक है। लेकिन अगर हम ऊपर से नीचे काटते हैं तब ये कैसा बनेगा, तब ये कुछ ऐसा हमें दिखेगा, यहाँ पे खाली खाली सा होगा, ठीक है। और दूसरा फिर हमें यहाँ पे नज़र आएगा ऐसा, इस तरीके की इसकी आकृति बन जाएगी। अब ये एप्पल है, इसको हम बिल्कुल बीचों बीच से काटते हैं तब ये कैसा बनेगा, नीचे वाला पोर्शन तो हमें कुछ ऐसा नज़र आएगा, ठीक है, और ऊपर वाला पोर्शन हमें कुछ ऐसा दिखेगा, ठीक है, और ऊपर यहाँ पे एक छोटी सी पत्ती है, ठीक है बच्चों। लेकिन अगर इसको हम ऐसे में काटते हैं तब क्या होगा, एक तो कुछ ऐसी आकृति बन जाएगी, हो सकता है पत्ती का एक हिस्सा इसमें आ जाए और एक दूसरी आकृति ऐसी बनेगी और हो सकता है पत्ती का दूसरा हिस्सा यहाँ आ जाए। तो इस तरीके से ये हम काटते हैं अगर, तो ये कुछ आकृतियाँ बन पाएंगी। इसके बाद दूसरा प्रश्न है कि छायाएं, छाया, छाया हमें देखो यहाँ पे दे रखी है किस चीज़ की। एक अच्छा तरीका है यह दिखाने के लिए कि किस प्रकार त्रिविमीय यानी कि थ्री डी वस्तुओं को द्विविमीय यानी कि टू डी छाया के रूप में देखा जा सकता है। खेलते हैं व छायांकित चित्र बनाते हैं। देखो यहाँ पे हमें ये दिखाया गया है कि हमने हाथों को कुछ इस तरीके से अलाइन किया तो एक ऐसी उसकी छाया बनी जो कि किसी पक्षी की छाया है। और यहाँ पे हमने हाथ को इस तरीके से अलाइन किया तो कुछ ऐसी छाया बनी जो कि एक जानवर की छाया है। इनमें से एक नाम मैं आपको बताती हूँ और दूसरा नाम आप मुझे कमेंट सेक्शन में बताएंगे, ठीक है। जैसे देखो ये वाला जो चित्र है वो डॉग का है यानी कुत्ते का चित्र है। आप ये बताएंगे मुझे कमेंट सेक्शन में कि ये किस पक्षी का चित्र है, ठीक है बच्चों। अब तीसरा प्रश्न है कि यह है कि ठोस आकार को विभिन्न कोणों से देखा जाए, देखे गए आकार को देखो ये हमें कार दिखा रखी है, अगर इसको हम पीछे से देखते हैं तो हमें सिर्फ ये हिस्सा दिखाई देगा, ऊपर से देखेंगे तो हमें सिर्फ ये हिस्सा दिखाई देगा और सामने से देखेंगे तो हमें सिर्फ ये हिस्सा दिखाई देगा, ठीक है। अब इसके आधार पर हमें क्या करना है, यहाँ हमें ये बता रखा है कि कुछ वस्तुएं हैं, अगर इसको हम पार्श्व यानी पीछे से देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा नज़र आएगा, अगर इसको हम ऊपर से देखते हैं तो हमें कुछ ऐसा नज़र आएगा और अगर हम सामने से देखेंगे तो हमें कैसा नज़र आएगा, तो हमें देखो ऐसा नज़र आएगा कुछ। ये ये यहाँ पे बन जाएंगे तीन बॉक्स, यहाँ पे दो बॉक्स और ये तीन बॉक्स, ठीक है। तो ये वाला जो हिस्सा है वो ये वाला है और इधर वाला जो हिस्सा है वो तीन बॉक्स का नज़र आएगा, तो कुछ ऐसा नज़र आएगा ये सामने से, ठीक है। अब इसके बाद हमें कह रखा है कि अगर इसको हम पीछे से देखते हैं तो हमें कैसा नज़र आएगा, क्योंकि ऊपर से देखने से हमें ये ऐसा दिख रहा है और सामने से देखने से हमें ये ऐसा दिख रहा है। तो ऊपर से अगर हम देखेंगे तो हमें वो कुछ ऐसा नज़र आएगा, पीछे से एक ऐसी सीट होगी और ऊपर वाली सीट थोड़ी छोटी है, ये वाली सीट, ठीक है। तो पीछे से हमें ये कुछ ऐसा दिखेगा।
इसके बाद है कि दी गई आकृति का समदूरिक चित्र बनाइए। समदूरिक चित्र कौन सा होता है? देखो हमने यहाँ पे पढ़ा था ये वाला चित्र, तो आपको ऐसा ही चित्र आपको यहाँ पे बनाना है। यहाँ हमें एक चित्र दे रखा है, इस जगह पे आपको इसका समदूरिक चित्र बना लेना है। ठीक है बच्चों, तो ये थी आज की हमारी Maths की वर्कशीट। आई होप आपको ये समझ में आ चुकी होगी। एंड अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करें, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.